यूटूब के इस ओडियो वीजुल बुक रिवियू सिरीज में आज जिस पुस्तक की समिक्षा की जा रही है उसका सिवशक है और देश बढ़ गया लेखक है राष्टी स्वंग्सिवक संग के प्रचारा एवं भारती इतिहास के मनीशी होंगा शांद्रा बिंकर ट्रमया श शेशाद्री जी का संपूर जीवन राष्ट को समर्पित रहा संग के कारेकरताओं के बीच वह होवे शेशाद्री के नाम से लोग प्रिये थे भारती स्वाधिन्ता संगर्स सत्ता हस्तांतरण और देश विभाजन पर शेशाद्री जी की पुस्तक और देश बट गया में तथ्यपरक तरीके योंग निश्पक्षता के साथ भारत के विवाजन पर प्रकाश डाला गया है। और देश बट गया पुस्तक में शेशादरी जी ने भारत के विवाजन की त्रास्थी का वर्डन किया है। इस पुस्तक में कुल 27 अध्याय हैं जिन में स्वाधिंता संग्राम की निडाय खड़ी, हिंदू मनोबल पर कुठारा घात, मुस्लिम अलगावाद को प्रोचसाहन, बंग भंग, दुईराश सिधान्त का विजारोपन, राष्ट जाग उठा, कॉंग्रेस तुष्टिकरण के फेर में, खिलाफत अंदोलन एक भैंकर भूल, खिलाफत के कडवे पल, धर्मांतरण और दंगो का बोल बाला, मुस्लिम मांग अत्रिप्त पिपासा, सांप्रदाइक निर्णे, दस्यू शैली लीग को रासाई, राष्टी प्रतीकों पर समझावता, बालकन जैसे प्रदे मांसी की तैयारी में, लिग की सीधी कारवाई, पूर्ण गतिरोध, विभाजन के लिए नेता मांसिक रूप से तैयार, विभाजन की स्विक्रिती, भारत के साथ छल, भैंकर, विनास, सब कुछ स्वाहा, राजियों के विले की चुनोती, क्या विभाजन अनिवारे था, व देश बट गया पुस्तक के मुस्लिम अलगावाद को प्रोचसाहन अध्याय में, शेशादरी जी लिखते हैं, कि सरसयद अपने समय में ब्रिटिश समराज का बभादार सिवक था, सरसयद का मानना था, कि भारती मुसल्मानों का कल्यान, अंग्रेजी शिक्षा और पस्च् बेता को ग्राण करने में ही है, सरसयद ने बाइबल पर एक टीका भी निकाली थी, ताकि इशा का संदेश धुमिल न होने पाए, सरसयद के अंसार, इसाई और मुसल्मान ओल्ड टेस्टामेंट के एक ही उपासना कुल के सदश्य थे, शेशादरी जीने सरसयद के दोहरे च जाते तो हां लडाकू मुद्रा में ग्रह युद्ध की धमकी देते थे, अपनी पुस्तक में शेशादरी जीने भारत के विवाजन की कई एतिहासी घटनाओं का उल्लेक किया है, पुस्तक के द्विराश्टिधान का विजारोपण में वा लिखते हैं कि 30 दिसंबर 1906 को ज जब लाट मिंटो के आशिरवाद से मुस्लिम लेक की अस्थापना होई, तभी लेक का घोशित लक्ष जलग गया था, और देश बट गया पुस्तक में शेशादरी जी ने लिखा है कि कॉंग्रेस किस तरह आरंब से मुस्लिम तुष्टिकरण में जूटी थी, कॉंग्रेस ने अनेक तरह के प्रलोभान मुसल्मानों को दिये, कॉंग्रेस अपने अधिवेशन में भाग लेने वाले मुस्लिम प्रतिनिदियों को किराया और अन्य यात्राभत्ता देने लगी, और अधिवेशनों में मुस्लिम प्रतिनिदियों के लिए विशेश सुक्स विधाओं की बेवस्था की जाने लगी और देश बट गया पुस्तक की एक अन्य महत्पूर अध्याए खिलाफत आंदोलन एक भैंकर भूल में शेशादरी जी लिखते हैं कि खिलाफत आंदोलन के समय हिंदो मुस्लिम एकता का जम कर बिरोध किया उस दौर में खलीफा की प्रवसत्ता का प्रभाव समस्त मुस्लिम जगत पर था उसी समय सरसयद ने मौलाना सिबली से एक लेख लिखवा कर सिद्ध करने का प्रयास किया कि खलीफाओं की परंपरा तो चोथे खलीफा से समाप्थो चुकी थी जिन्ना ने भी खिलाफत आंदोलन का बिरोध किया था शेशादरी प्रश्टी इसलाम के हीत में था उन्होंने यह भी कहा कि दारूल इसलाम के छेत्रों में जीन लोगों ने अधिकार कर लिया है उनके विरुध जिहाद करना मुसल्मानों का मजहभी दाइत्व है पुस्तक के धर्मांतरन और दंगो का बोल वाला अध्याय में शेशादरी जी लिखते हैं कि स्वामी सृधानंद ने हिंदों का धर्मांतरन रोकने के लिए शुद्धी आंदोलन चला रखा था 1923 की पहली शमाई में संजुक्त प्रांत के कुछ भागों में 18,000 से अधिक मुसल्मान पुना हिंदो बन गए मुसल्मानों के साथ कॉंग्रिस के नेता भी स्वामी जी के इस शुद्धिकरन आंदोलन की निंदा में जूटे थे 23 दिसंबर 1926 को स्वामी सर्धानन जी से अब्दुल रशीद नामे के एक मुसलिम मिलने आया और उसने अपना रिबॉल्वर निकाल कर स्वामी जी पर गोलिया बरसा दी रशीद पकड़ा गया बगर उसके बचाओ के लिए मुसल्मानों ने काफी पैसाई कठा किया कॉंग्रेस के एक प्रमुख नेता आसफ अली ने अदालत में उनकी पैरवी की पुस्तक में लिखा गया है कि कॉंग्रेस के गुहाटी अधिवेशन में महात्मा गाधी ने अब्दुल रशीद को भाई कहा गाधी ने कहा कि मैं उसे स्वामी जी की हत्या का दोशी नहीं मानता वास्तों में दोशी तो वे हैं जिन्होंने एक दूसरे के बिरुद्ध घ्रिना फैलाई और देश बट गया पुस्तक में शेशादरी जी लिखते हैं कि किस तरह से मुहम्मद अली जिन्ना जिन्ना भाई से कायदे आजम बन गए शेशादरी जी ने जिन्ना की खोकली राष्ट भक्ति की परते खोलते हुए लिखा है कि जिस व्यक्ति ने कभी केंदरी धारा सभा में कहा था कि मैं राष्टवादी था, राष्टवादी हूँ और राष्टवादी रहूँगा वह बाद में साफ कहने लगा कि पाकिस्तान का जन्म तो उसी दिन हो गया था जब सदियों पहले प्रथम हिंदू का धर्मांत्रण इसलाम में हुआ था वह लिखते हैं कि मुस्लिम ली और जिन्ना द्वारा इसलाम के नाम पर हाय तौबा मचाने की चाले सफल सिथ होई पुस्तक में हिंदी भाषा को राष्ट वासा बनाये जाने को लेकर शेशाद्री जी लिखते हैं कि स्वामी द्यानन सरस्वती, बीर सावरकर, बंकिम चंद्र चटर जी, लोकमानने तिलक, राजा जी और महात्मा गाधी जैसे राष्टी नायकों ने अप्रयत्न किया कि हिंदी जन संपर्क की भाषा बने, परंतु मुस्लिम लीग इसे सहन न कर सकी, वहाद धोकर हिंदी के पीछे पढ़ गई, और वह उसे हिंदु आधिपत्ति का प्रतीक कहने लगे लीग ने तो यहां तक घोशडा कर दी थी, कि वह कॉंग्रेस को तभी सहयोग करेगी, जब कॉंग्रेस हिंदी के अस्थान पर उर्दु को राष्टभासा स्विकार कर लेगी और देश बट गया पुस्तक में शेशादरी जे लिखते हैं, कि वास्तों में इस बात के ठोश आधार हैं, कि यदि हमारे नेता विवाजन का द्रणता के साथ बिरोध करते, तो इस्थती कुछ और ही होती अखंड भारत को मान्यता मिलती और आंतरिक विशोब भी टल जाता बिटेन की नई निती ने जिन्ना को बात कर रख दिया था उसके अपने साथ ही जो सामप्रदाइक उनबाद में उससे चिपके हुए थे, कठोर वास्तिक्ता से टकरा कर इधर उधर भागने लगे थे और देश बट गया पुस्तक की भाशाशली बहुत प्रभावशाली और अस्पष्टता को समेटे हुए है पुस्तक के लेखक शेशादरी जी ने अनेक ग्रंथों, पुस्तकों, यंग समाचार पत्रों के अध्यान के उपरांत इस प्रभावशाली पुस्तक की रचना की है भारत के विकास, शक्ति, प्रतिष्ठा एंग विश्वगरू बनने के सपने को कैसे साकार किया जा सकता है पुस्तक में इन बातों पर भी चर्चा की गई है निश्चित रूप से शेशादरी जी जैसे महान विचारक की लेखनी से निकले शब्द इस पुस्तक की सार्थक्ता को बढ़ाने का काम कर रहे है और देश बट गया पुस्तक के अध्यान के उपरांद होवेश शेशादरी जी के विचार एवं उनकी भाषाशाशैली तथा उनके लेखन से जुड़े अन्भावों की जानकारी प्राप्त होती है वर्तमान परस्थितियों में आपुस्तक पाठखों के लिए भी बेहद उपियोगी और ज्ञान वर्धक है इस पुस्तक का मुल्ले 200 रुपए है आप एक बारी आपुस्तक अवश्य पढ़ें इस पुस्तक को खरीदने या इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप जैवीर सिंग्जी से संपर्क कर सकते हैं इमेल आइडी है साहित दरप्रण भारत एट जीमेल डॉट कॉम मोबाईल और वर्टसप नंबर है 965 0033433